अब आपका चहेता सब्जक्ट चून लेते हैं, मार्किट, बंबे स्टॉक एक्स्चेंज की बात करें, तो बंबे स्टॉक एक्सेंज 42,000 से 33,576, 4,000 मार्किट में फॉल हो गया, और 4,000 मार्किट में फॉल होने के बाद आगे क्या होगा, यह आपको याद होगा, बंबे थाजन 39,000 तक छूँ सकती है अब 36,500 नीचे का आकड़ा है अभी भी बाजार में क्योंकि करोना वायरस का जो पूरे विश्वा में इफेक्ट हुआ है उसका अभी तक भारत में 50% ही इफेक्ट नहीं हुआ और 50% होना बाकि है तो कहीं ना कहीं अगले हफते की prediction ये है कि उपर का आंकड़ा जो है 38,500 और नीचे का आंकड़ा जो है 36,600 यानि एक हजार पॉइंट और यहां से within next five days गिर सकती है क्योंकि five days का हफता होता है BSE का NSE में 10,900 इस वक्त 90 चल रहा है और 11,120 का उपर का आंकड़ा है और नीचे का आंकड़ा definitely 10,780 है ये भी नीचे आ सकता है शेर मार्किट में कमजोर दिल के लोग बिलकुल ना जाएं और लोग जो expert हैं वो short करके selling करके अपना पैसा कमा सकते हैं long run के लिए जब भी आपको अच्छे शेर नीचे की स्तर में मिले लेकर खड़े हो जाईए मगर भारत पूरा विश्व इस वक्त मंदी की चपेट में आया हुआ है और आगे आने वाले 22 दिन और खराब हैं आपको याद होगा कि मैंने बोला इसी चैनल के मद्यम से बोला था कि 12 फेबररी 14 फेबररी के बाद में कहीं न कहीं वातावरन शेर मार्केट में बहुती कुंठित और बहुती नीचे की तरफ क्योंकि इस तरह के समाचार हैं ये ग्रहोदशा, न्यूज और जीडीपी और अमेरिका का इलेक्शन is going to pull the market down to 35,000 also 35,500 तक भी बादार गिर सकता है अगले देड़ से दो महीनों में तो सोच समझ कर बाजार में खेले, गोल्ड की बात करें तो गोल्ड इस वक्त 44,158, 44,300 तक चल रहा है, ये 45,000 टच करकर आया है, हो सकता है अगले दो-तिन दिन 42,800 निचलासतार आ जाए, मगर गोल्ड में मैं बुलिश हूँ हो सकता है, अगस सप्तमबर तक गोल्ड 50,000 का बात करें तो सिल्वर का नीचे कस्तर जो है, ये 46,400 से नीचे नहीं जाता दिखाई देता, मैं सिल्वर को अगले दो महीने में कहीं न कहीं 50,000 वापिस देखता हूँ, मगर अगले पांच दिनों के लिए सिल्वर जो है, 48,200 हो सकता है, क्रूड ओयल में मंदी हो सकती है, 2900 के उपर पर बैरल हो सकता है, 3250 के उपर उपर कस्तर हो सकता है.